ये बताया जा रहा है कि आटा जो है वो डेढ़ सौ रुपये किलो हो गया और दूसरा ये है कि इस आज की ये न्यूज़ है डॉन की कि जो एक्सपोर्ट्स हैं मिडल ईस्ट को वो कम हो रही हैं क्योंकि वहाँ पे यूएई में और बाकी मिडल ईस्ट में डिमांड्स नहीं है। सो
और इन्हें पता है कि हम तरक्की नहीं कर सकते जब से जब तक हम भारत के साथ अपने रिलेशनशिप ठीक नहीं करेंगे। इनको पता है कि आपकी महंगाई तब तक ठीक नहीं होगी जब से जब तक आप भारत से ट्रेड शुरू नहीं करेंगे। लेकिन कभी किसी ने उस पर ज़िक्र किया हो? नहीं किया। क्या ज़रूरत है?
साहब वैसे तो डिफ़ॉल्ट हो ही जाए तो अच्छा है कहते हैं बहुत सारे लोग।
हाँ, हाँ, नहीं।
वो कहते हैं ताकि एलीट को पता चले ये जो सारा कुछ ये जो मैनेज किया जा रहा है ये एलीट के लिए किया जा रहा है ना गरीब के लिए तो आटा वही आपने बताया बीस किलो जो है वो पच्चीस सौ रुपए का हो गया है।
नहीं।
तो ये डिफ़ॉल्ट हो ही जाए तो ताकि पता चले हमें भी हम हमने एक स्क्रैच से शुरू करना है।
ज़्यादती है क्योंकि आपने डिफॉल्ट डिफॉल्ट हो चुके हैं, मान नहीं रहे, डिफॉल्ट हो गए, जहाज़ जहाँ खड़े होंगे वहाँ रह जाएँगे। ਅੱਗੋਂ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਖੋਤਿਆਂ ਦੇ ट्रैवल करना है ऐसा।
तो आज ये दिन आ गए हैं, पाकिस्तानी खुद से दुआ पढ़ते हैं कि काश डिफ़ॉल्ट हो ही जाए। थोड़ा डिफ़ॉल्ट हुआ तो बद से बदतर हो जाए, बद से बदतर हो रहा हो तो एकदम तहस नहस हो जाए। कुछ भी बचना नहीं चाहिए पाकिस्तान में, क्योंकि इनको पता है, क्योंकि जितना ज़्यादा मज़े पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा अय्याश किस्म की कोई कौम है, कोई एक ग्रुप ऑफ पीपल है, समूह है लोगों का, तो वो है पाकिस्तानी एलीट। पाकिस्तानी एलीट, पाकिस्तानी फ़ौज के जो हाई रैंक अफसर है वो भी आते हैं, पाकिस्तानी नेता भी आते हैं, पाकिस्तान के बिजनेसमैन भी आते हैं, पाकिस्तान के माफिया भी आते हैं, पाकिस्तान के मौलाना भी आते हैं। ये पांच जो हैं, इन पांच में जो खास और अमीर लोग हैं वो पाकिस्तानी एलीट। ये दुनिया में सबसे बड़ी अय्याश और दुनिया में सबसे ज़्यादा अपने ही लोग को बेवकूफ़ बना के पैसा लूटने वाली कौम विश्व भर में कोई है तो यही है।
चीजें डॉलर पे आने इस वक्त पच्चीस सौ बीस किलो का आटा जो है पच्चीस सौ रुपए का कराची में थैला रिकॉर्ड हाई हो चुका है उसका। लेकिन कोई किसी को कोई है ही नहीं। आप इतने करप्ट है हर चीज में, आपके जनरल मैसेज भी corrupt. Pakistan is coming to the conclusion. मेरे ख्याल में इसको मैं सारी जिंदगी खैर सुनता रहा हूं कि पाकिस्तान बहुत नाजुक दौर से गुजर रहा है। आ, मैंने पिछले साल दो साल से सुना कि अगले 36 घंटे बड़े नाजुक हैं, अगले 48 घंटे बड़े नाजुक हैं। मेरे ख्याल में इस वक्त आप अब घंटे नहीं है मिनटों के हिसाब से किसी वक्त कड़ाका जो है ना वो इधर आर पार हो जाना।
ये इस किस्म की गरीब गुर्बत हो गई है कि बेचारे गरीब लोग अपने बच्चों को स्कूल से निकाल रहे हैं। और वैसे जैसे आपको पता है 50 या 60 फीसद पाकिस्तानी बच्चे स्कूल।
अब सबसे बड़ी बात आपका चाइना का आप नारे लगाते हैं, हर चीज उनसे लेते हैं, आप अपनी डिफेंस की चीजें उनसे लेनी शुरू कर दी। सी के सी पैक के बारे में आपने उनको एतमाद में नहीं लिया आज तक।
लेकिन ये सारी चीजें चीमा साहब जो मैं जिक्र कर रहा हूं, मैंने अर्ज किया था छिहत्तर साल लगे हैं इस लूट को और इस पॉइंट पे पहुंचने के लिए।
फॉरेन पॉलिसी मैगजीन खोला, फॉरेन पॉलिसी मैगजीन ने कहा कि पाकिस्तान ईयर ऑफ टर्मोइल 2023 22 को उन्होंने कहा तीन चीजें, उन्होंने कहा आपके मुल्क में पावर चेंज हुई है, ड्रामेटिक चेंज इन पावर, दूसरा उन्होंने कहा रिकॉर्ड हाई इन्फ्लेशन, और तीसरा कहा कैटास्ट्रॉफिक फ्लड्स। और उन्होंने कहा 2023 कैसा होगा। और 2023 का आज की खबर ये है Tarrar साहब कि चमन तुरबत के अंदर पांच सिक्योरिटी के जो लोग हैं उनको शहीद कर दिया गया है। रास्ता तलाश करने की जरूरत है, वरना Tarrar साहब जिस तरह के हालात बन रहे हैं, हर रोज हमले हो रहे हैं, हर रोज हमले हो रहे हैं। ये नहीं है कि कैपेबिलिटी नहीं है। आप क्या समझते हैं Tarrar साहब, क्या हमारी कैपेसिटी या कैपेबिलिटी नहीं है, या कि विल नहीं है, या कि हम लोग, हम लोग जो है वो, वो बैठते नहीं, हम अपनी प्रायोरिटीज ही सेट नहीं कर पाए कि हमने कौन सी डायरेक्शन में जाना, और हर रोज तेईस करोड़ अवाम को एक बुरी खबर मिल रही है।
चीमा अफगानिस्तान में उनको छोड़ा टीटीपी वालों को, और उसके बाद ये हुआ कि खासकर जो पिछले आपके आईएसआई के हेड थे जनरल फैज, वो भी टीटीपी के लोगों को छोड़ते रहे यहाँ से, और वो इस तरह ताकतवर होते रहे। आप आपको उन्होंने डायलॉग टूटे फूटे जाली डायलॉग के एक एक उस ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया, लेकिन वो ताकतवर होते रहे। आज वो ताकतवर होके आपके सामने आ चुके हैं, लेकिन दर हकीकत आप इस वक्त इतने वीक लग रहे हैं क्योंकि आप, आप जवाब नहीं दे रहे, आप बिल्कुल रिटेलिएट नहीं कर रहे। हुआ क्या है, इन्होंने जब जाके बात की उनसे, इन्होंने कहा भाई आपने सिविलियन मारने शुरू कर दिए थे, आपने हमारी चौकियों पे हमला करना था, अगर this is the way, this is the rule of war. उनका जवाब पता क्या था? तालिबान का जवाब ये था, हमारे पास तोपें थी लेकिन हमें तोपें चलानी नहीं आती थी, इसलिए गलती से सिविलियन मार दी, वरना हमने मारना चौकियों पे था। ये
नहीं जाते हैं।
अमरीकी भीख से हम अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं, लेकिन हम जमहूरियत पे चल रहे हैं। हमने एटम बम भी बनाया हुआ है, हमसे दुनिया में कोई नहीं डर रहा, इसलिए हम एक दूसरे को नोचने, लूटने, खाने में लगे।
सारी बात है Tarrar साहब, अगर हम और आप इस तरह सब कुछ देख रहे हैं तो हुक्मरान भी तो देख रहे हैं, उनको भी तो पता चल रहा है कि भाई क्या हो रहा है। आप देखें यूएस गवर्नमेंट जो है वो 200 मिलियन डॉलर जेंडर इक्वालिटी पे लगा रही है इस साल। अभी ये जो बजट आया है वो पाकिस्तान के ऊपर, लेकिन 97 मिलियन डॉलर जो है वो दे रहे हैं हमें फ्लड्स के हवाले से। सो मुझे लगता ये है कि हमें हमारी नेशन को बैठने की जरूरत है।
वो जिस दिन होगा तो उस दिन चीजें ठीक हो जाएंगी, लेकिन ये कि प्रायोरिटी आपने पूछ पूछा कि विल नहीं है, डेफिनेटली will नहीं है। विल के बगैर मैं जो बार बार हमेशा चीखता हूँ, nations cannot survive without nationalism, वो पाकिस्तान के लिए कहता हूँ। इस वक्त आप मेरे ख्याल उस रीजन में वाहिद एक मुल्क रह चुके हैं जहां नेशनलिज्म नहीं। और फिर आप वो कहते हैं ना कि लोगों को परेशान, और मैंने आपको अर्ज किया था कि आप, आप क्या आप जब बात करते लिखते हैं अखबारों के अंदर तो लिखते हैं दुनिया की छठी सबसे बड़ी एजेंसी।
फौज कहते हैं दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी फौज। बजट आपका बहुत है, इसमें कोई शक नहीं, बजट ही बहुत है। फौज इतनी बड़ी नहीं होती तो आप प्रूव कर देती, क्योंकि दूसरी साइड पे अपोनेंट जो है वो खचरों पे खोतों पे बैठ के आ रहा है। अब मैं एक और बात भी बताने लगा हूं यहाँ पे कि जब आप पिछले दिनों उन्होंने आपके तोरखम के ऊपर अटैक किया तोपों के साथ, तो चीमा साहब उसमें उसमें एक और भी चीज अर्ज करना चाहता हूं।
एक रिजॉल्व हो।
मैंने जब अमेरिका के अंदर बिजनेस पढ़ा है, उसके बारे में कहा जाता है कि कई दफा आपका सिस्टम इतना करप्ट हो चुका होता है, उसको बचाने के ऊपर सोर्सेज रिसोर्सेज बर्न करना ज्यादती होती है। वो एक कॉमन सेंस की बात नहीं होती, वो मसलहत नहीं होती। अब आपका सिस्टम इतना खराब हो चुका है, अब इसको क्रैश होना चाहिए। क्रैश हो, जलालत की अगली स्टेज पर हम जाएं और उसके बाद दोबारा बिल्ड करें। सब आज मैंने जंग अखबार में एक आर्टिकल पढ़ा है इसके बारे में, खासकर आपकी अफगान पॉलिसी के बारे में, और उसमें लिखने वाले ने बड़ी खूबसूरत चीज लिखी। उसने कहा आपकी फॉरेन पॉलिसी सिर्फ और सिर्फ फिक्शन और ख्वाहिशात के ऊपर मबनी है। उन्होंने आपने आज तक आप ये समझते रहे हैं सब, उन्होंने बड़ी अच्छी मिसाल, उन्होंने आप आपने एक अज्यूम किया है कि तालिबान आएंगे तो वो टीटीपी को खुद ही खत्म कर देंगे, ये आपकी असम्पशन थी। लेकिन तालिबान जब आए उन्होंने वो जेलों से छोड़ा, उन लोगों को जो जेलों में बंद थे।
अभी तो हालात कुछ इस तरह के हो गए हैं कि अपने आप को ज़रई पैदावार करने वाला मुल्क अपने मुल्क के अंदर दालें दूसरे ममालिक से मंगाकर खाता है।
जो आपकी हुकूमत है उसकी इनकम तो डॉलरों और यूरो में है। आपकी डुअल सिटीजन जितने नेशनल हैं, जितने ये आपके वहां लोग बैठे हैं, उनकी तो इनकम रुपयों में है ही नहीं। उनको पता क्या महंगाई का क्या हो रहा है। मैं आपको कई दफा कहा, आपका इस वक्त एक हजार रुपए का लीटर हो जाए, आपकी रूलिंग एलीट को बिल्कुल कोई परेशानी नहीं। अपनी साइड पे ट्रेनिंग के हालात, और आप आप अपना देखें ट्रेनिंग का बजट आपका क्या है। आप अपने देखें लले तल्ले तो वो खोते तो लगे फिर दे, और आप कह देते हैं जी हम ये कर, लेकिन हकीकत यह है कि आप दर हकीकत असेंबली से जान छूटे आपकी तब है ना। आप आप असेंबली मैनेज कर रहे हैं, आप अदालतें मैनेज कर रहे हैं।
पाकिस्तानियों को अब क्या है, आदत पड़ गई कि इतना झेल लिया है, इतना झेल लिया है, इतने तबाह हो लिए हैं कि अब बचा क्या है। अब तो शायद नरक की आग में जलना ही बचा है, वो भी जल जाए तो फिर थोड़ा बहुत हो जाएगा कि हाँ सब कुछ ट्राई किया हुआ है कम से कम। आप देखो, जब फॉर एग्जांपल दुनिया में जब अगर मान लें हम कोई मरने के पहले बुजुर्ग में आखिरी समय में अगर दुनिया भर के लोग कभी बैठे ना, कभी गैदरिंग हो, तो दुनिया भर के अमेरिका वाले और यूरोप वाले बताएंगे कि हमने फ़लाने फ़लाने बिज़नेस नहीं किया, इस बात का मुझे दुख है, मैं फ़लाने फ़लाने तरीके से अपने फाइनेंस मैनेज नहीं कर पाया, मैं ये ये नहीं कर पाया, मैंने बीच में स्टार्टअप को छोड़ दिया, ये करते इस टाइप के आपको अमेरिकन बोलते हैं। दुनिया भर के लोग अपना अपना दुखड़ा रोते नजर आएंगे, इंडियन भी अपना कुछ ना कुछ दुखड़ा रोएंगे। पाकिस्तानियों का अगर कोई भी दुखड़ा फाइनल मरने से पहले भी देखा जाएगा ना, तो यही होगा कि यार हमने सारी बर्बादी झेल ली, सारी बर्बादी झेल ली, बेचारे कश्मीर नहीं फतेह कर पाए।
ना कश्मीर फतेह कर पाए, ना दिल्ली फतेह कर पाए, ना ही कुछ जो बाकी बताया जाता था कि ये मिलेगा वो मिलेगा, ये ना वैसा कुछ हो पाया, ना बचपन से जो पढ़ाया जा रहा था कि दुनिया के सबसे अजीम तरीन मुल्क हैं, दुनिया में सबसे बड़ा जो है वो विदेशी मुद्रा भंडार हमारे पास है, हमारी ज़मीन के नीचे सोना दबा हुआ है, हमारे जो ज़मीन है वहाँ पे दस दस नदियाँ आके मिलती हैं, हमारे ज़मीन ये हैं, हिमालय से भी ऊंचे पहाड़ वो पाकिस्तान में हैं। अलग अलग चीज़ें जो हैं पाकिस्तान पाक स्टडीज़ की किताब में बताई गई। सारी जंगें भारत से हमने जीती, ये सब जो है एकदम इनका दिमाग में भरा गया। अब वही सब चीज़ें जब बाद में थोड़ा समझ आती है, जब किसी को फ़ोन आता है, इंटरनेट आता है, सच पता चलता है, तो पूरा बचपन झूठ था, पूरी ज़िंदगी झूठ थी। बचपन से जो जो सीखते आए हैं, समझते आए हैं, सब का सब झूठ था। इसीलिए फिर वो पाकिस्तानी ऐसे ही रोता नजर आता है। आप देखो ये दोनों खासतौर पर कमर चीमा और साजिद Tarrar जब भी संग में वीडियो बनाते हैं, इनका दर्द झलकता है। अभी आप देख लो किसी और चैनल पे जाएंगे, चाहे आर भारत पे जो मेजर गौरव का शो था उस पर आप देखो कितना चिल्लाता था चीमा। बाकी जगहों पे आप देखो, एक वीडियो अगर आपने देखा होगा, कोई मान साहब थे, उसमें बोलता है कि हमने तो जो हमारे जो पुरखे थे वो तो जट सिख थे, चीमा सरनेम वो, लेकिन उन्होंने उनको अकल आ गई, उनको सहूर आ गया, उन्होंने कलमा पढ़ लिया। ये इस इस टाइप की बातें अगर आपने वीडियो देखा हो तो कमर चीमा के मुंह से हुई थी कि हमारे को जो पुरखों को अकल आ गई, जो वहाँ छोड़ करके यहाँ पे आ गए, कन्वर्ट हो गए। ये सब बातें करते हुए नज़र आते हैं इंडियंस के सामने, और असलियत में हमें दिख जाता है क्या क्या इनका दुखड़ा है, क्या नहीं है, क्या है, सिर्फ चीखते पुकारते ही नजर आते हैं।